So hello friends, welcome to my phone technical Sunil channel. दोस्तों, आप अपने फ़ोन में गेम खेलते हैं और गेम खेलते वक्त आपका फ़ोन हैंग करने लगता है या फिर आपका गेम सही से नहीं चलता है, आपके फ़ोन में गेम रुक रुक के चलता है या फिर आपके फ़ोन की रैम कम है और आप अपने फ़ोन में pubg या फिर free fire game खेलना चाहते हैं पर आपके फ़ोन की रैम कम होने के कारण आप अपने फ़ोन में गेम सही से नहीं चला पाते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में कुछ सेटिंग्स बताऊंगा जिन्हें अगर आप अपने फ़ोन में अप्लाई कर देते हैं तो इस सेटिंग को करने के बाद आप अपने फ़ोन में free fire या फिर pubg game बहुत ही अच्छे से खेल सकेंगे। आपके फ़ोन में बिल्कुल भी गेम हैंग नहीं होगा, गेम रुक रुक के नहीं चलेगा, गेम की क्वालिटी बहुत ही अच्छी आएगी और गेम अच्छे से चलेगा। तो दोस्तों, जानने के लिए मेरे वीडियो को अंत तक देखना है और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। तो चलिए करते हैं इस इंटरेस्टिंग वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों, इस सेटिंग को अप्लाई करने के लिए सबसे पहले सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको अबाउट फ़ोन के सेक्शन में जाना है और अबाउट फ़ोन पर क्लिक करना है। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पर एक आपको वर्जन के नाम से ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे कि मेरा फ़ोन एम आई का है तो यहाँ पर M U M I U I version के नाम से एक ऑप्शन है और इस पर मैं सात सेवन बार टैप करूँगा तो मेरे फ़ोन का डबल पर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। यहाँ पर आ गया है you are now a double पर। तो मैंने इस वर्जन पर सेवन बार टैप किया तो मेरे फ़ोन का डबल पर ऑप्शन ऑन हो गया है। क्योंकि मेरा फ़ोन एम आई का है तो यहाँ पर एम आई वर्जन आ रहा है। आपका फ़ोन कोई दूसरी कंपनी का हो सकता है तो वहाँ पर वर्जन आएगा, वर्जन पे सेवन बार टैप करना है तो उसके बाद आपका फ़ोन का डबल पर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। अगर आपको अपने फ़ोन में डबल पर ऑप्शन नहीं ऑन कर मिल, मिलता है तो आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं कि अपने आपका फ़ोन जिस कंपनी का है वहाँ पर सर्च में डाल देंगे कि इस फ़ोन को डबल पर ऑप्शन कैसे ऑन करें। तो आपको सिंपल सी बात है, अपने फ़ोन का डबल पर ऑप्शन ऑन कर लेना है। उसके बाद से क्या करना है, जैसे ही आप सेवन बार टैप करेंगे तो आपके फ़ोन का डबल पर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। फिर बैक जाना है। बैक जाने के बाद आपको आपके फ़ोन में एडिशनल सेटिंग मिलेगी जो कि हर फ़ोन में होती है। तो एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना है। एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक नीचे डबल पर ऑप्शन का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर डबल पर ऑप्शन के नाम से एक ऑप्शन आ गया है, तो इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे आ जाएंगे। दोस्तों इस ऑप्शन में मैं एक बात बता दूं, आपको किसी दूसरे पर टैप नहीं करना है, आपको ध्यान से देखना है। मैं जिस भी ऑप्शन पर बता रहा हूं उसी को ऑन करना है और इसको ऑन करने से आप अपने फ़ोन की गेमिंग परफॉर्मेंस बहुत अच्छी कर लेंगे। तो नीचे आ जाएंगे दोस्तों।
जैसे कि मैं नीचे आ रहा हूँ तो यहाँ पर नीचे आपको मिल जाएगा, जैसे यहाँ पर दिया हुआ है ये four four X M S A A और नीचे एक दिया हुआ है डिसेबल एच डब्ल्यू ओवरलेज। तो इन दोनों ऑप्शन को आपको टिक करके ऑन कर देना है दोस्तों। इन दोनों ऑप्शन को ऑन करना है, बकाया आपको किसी भी ऑप्शन को नहीं छेड़ना है। अगर आप इन किसी दूसरे ऑप्शन पर टैप करते हैं तो आपके फ़ोन में कोई भी गड़बड़ हो सकती है, क्योंकि ये डबल पर ऑप्शन है। दोस्तों इसे ऑन करने के बाद आपके फ़ोन में क्या होगा कि आपके फ़ोन में जो भी बैकग्राउंड में ऐप्स रन करते रहते हैं, जैसे कि आपने फेसबुक चलाया, फेसबुक छोड़ दिया, तो वो बैकग्राउंड में रन करता रहता है दोस्तों। तो इन सेटिंग को ऑन करने से आपके फ़ोन में कोई भी ऐप बैकग्राउंड में रन नहीं करेगा। अगर आप अपने फ़ोन में गेम खेल रहे हैं तो सिर्फ आपके फ़ोन की जितनी भी रैम है वो उस गेम पर ही फोकस करेगी, तो आपके गेमिंग परफॉर्मेंस बहुत अच्छी हो जाएगी। कोई भी ऐप आपका बैकग्राउंड में रन नहीं करेगा। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल की गेमिंग परफॉर्मेंस को बहुत ही अच्छा कर सकते हैं। दोस्तों इस सेटिंग को अप्लाई करने के बाद आप अपने मोबाइल में गेम बहुत ही अच्छे से खेल सकेंगे। तो कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।